तो फाइनली हमें PUBG new state का official launch trailer full version देखने को मिल गया और इसके अंदर हमें ये भी पता चल गया कि भाई हमारा गेम कब आने वाला है। तो अब यूट्यूब पे कोई ये नहीं बोलेगा कि आज गेम आ रहा है कल गेम आ रहा है, लेकिन यहाँ पे 22 तारीख हमारे जो यहाँ पे कह सकते हो PUBG new state लवर्स हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी था और बहुत ही ज़्यादा ख़राब भी था। अब क्यों मैं आपको बता देता हूँ। तो देखो अच्छा इसलिए था क्योंकि FINALLY PUBG new state की तरफ से ऑफिशियली लॉन्च डेट देखने को मिला है, ऑफिशियल ट्रेलर देखने को मिला है बाईस तारीख को, मतलब अक्टूबर 22 को। तो यहाँ पे खुशखबरी तो ये है और ये सबके लिए खुशखबरी है और इससे सब खुश भी हो गए थे। लेकिन यहाँ पर ट्रेलर को लास्ट तक देखते देखते हमें पता चलता है कि जो PUBG new state है भाई वो अक्टूबर में नहीं, वो नवंबर में आ रहा है और नवंबर 11 को आपको देखने को मिलेगा आपका PUBG new state globally. अब यहाँ पे देखो मैं एक बात और बता देता हूँ, जब यहाँ पे ये लॉन्च डेट पता चला तो सब यहाँ पे गुस्सा हो गए कि भाई साहब यहाँ पे एक तो हमने 8 तारीख तक वेट किया था, अक्टूबर 8 तक वेट किया था, उसके बाद हमें पता चला कि भाई यहाँ पे अक्टूबर के 31 तारीख को देखने को मिलेगा और अब पता चल रहा है कि भाई नवंबर के यहाँ पे 11 तारीख को देखने को मिलेगा। तो देखो थोड़ा सा यहाँ पे आगे पीछे डेट हो गया, लेकिन फाइनली ये ऑफिशियल डेट है और अब यहाँ पे डेट चेंज नहीं होगा और आपको फाइनली देखने को मिल जाएगा नवंबर 11 को आपका अपना PUBG new state. अब ये तो हो गया लॉन्च डेट की 11 तारीख को आपको देखने को मिल जाएगा, जो अगला 11 आ रहा है वहां पे आपको देखने को मिल जाएगा आपका गेम। लेकिन यहाँ पे PUBG new state वालों ने हम सबको बहुत सारा सरप्राइज दिया और हमें बताया कि भाई साहब हम और भी बहुत कुछ ऐड करने वाले हैं। अब यदि ऐड से रिलेटेड बात करें तो सबसे पहले आप सबके दिमाग में चल रहा था कि भाई साहब हमें ERANGEL देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, हमारा जो ERANGEL है वो आएगा या नहीं आएगा PUBG new state के अंदर। आगे बढ़ने से पहले छोटा सा काम, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को ऑल पे करो और फिर बढ़ते हैं आगे। तो फाइनली ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है कि ERANGEL का एक बिल्कुल ही न्यू वर्जन या कह सकते हो ERANGEL 3.0 आपको देखने को मिलेगा PUBG new state के अंदर और उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस हुआ है। इस पे एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने बना रखा है अपने SECOND CHANNEL के ऊपर, लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, या तो आप zckl सर्च करके वहां पे जा सकते हो और वहां पे ERANGEL 3.0 का आप वीडियो देख सकते हो जहां पे मैंने बताया है कि क्या क्या न्यू आपको देखने को मिलेगा ERANGEL 3.0 के अंदर। तो ये तो कंफर्म हो गया कि ERANGEL हमें देखने को मिल जाएगा। अब भाई देखो जैसे ये अनाउंस हुआ कि हमें ERANGEL देखने को मिलेगा और मीडिया शोकेस में ये अनाउंस हुआ था PUBG new state का, तो भाई उसके बाद यहाँ पे हर जगह स्पैम होने लगा BGMI dead. और ये भाई साहब आप सोचो ये जायज़ भी है, हमें BGMI के अंदर इतने सारे हैकर्स देखने को मिलता है, इससे हम बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं या कह सकते हो बहुत ही ज़्यादा बुरा लगने लगा है हमें। और हम यही सोच रहे हैं कि भाई अब कोई ऐसा गेम मिल जाए जिसके अंदर ERANGEL भी हो और जिसे हम इंडिया के अंदर बिना लैग और बिना यहाँ पे वीपीएन खेल पाए। तो फाइनली एक ऐसा ही गेम आपको 11 तारीख को देखने को मिल जाएगा जो कि है PUBG new state, और इसके अंदर ERANGEL भी है, TDM भी है और साथ ही साथ भाई साहब ट्रॉय मैप भी है। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा ऑसम गेम होने वाला है और ये जब अनाउंस हुआ है तो सबके दिमाग में यही चल रहा है कि भाई BGMI अब डेड हो जाएगा और ये डेफिनेटली होने वाला है। जैसे PUBG new state आएगा तो BGMI dead होगा, क्योंकि भाई साहब BGMI के अंदर बहुत ही ज़्यादा हैकर है। और यहाँ पे PUBG new state वालों ने यह भी बोल दिया कि भाई हमारे गेम के अंदर हैकर नहीं होगा, क्योंकि हम जो इसका एंटी चीट है उसे बहुत ही ज़्यादा हार्ड करेंगे और साथ ही साथ कोई एमुलेटर पे भी नहीं खेल सकता, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्टेप है, क्योंकि भाई ये एक मोबाइल गेम है और इसे भी यदि एमुलेटर पे बंदा खेलेगा तो मज़ा नहीं आएगा। तो इसीलिए इसे एमुलेटर पे नहीं खेल सकते आप, सिर्फ और सिर्फ एंड्रॉयड और आईपैड पे ही खेल सकते हो और आईफोन पे खेल सकते हो। उसके अलावा किसी भी डिवाइस के ऊपर आप PUBG new state को नहीं खेल सकते। यहीं पे आप में से बहुत कोई ने बोला था कि PUBG new state के अंदर कोई फोर we four TDM देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो फाइनली ये भी कंफर्म हो चुका है ऑफिशियल के द्वारा कि हमें PUBG new state के अंदर एक TDM MAP भी देखने को मिलेगा, जो कि फोर we four map होगा। ये एक बहुत ही बड़ा TDM MAP होगा और इसका जो कह सकते हो नाम रखा गया है वो रखा गया है स्टेशन। और जैसे यहाँ पे स्टेशन पे आपको बहुत सारे ट्रेन वगैरह देखने को मिलता है, बहुत सारे कह सकते हो ऑब्जेक्ट वगैरह देखने को मिलता है, तो वैसे ही ये स्टेशन TDM MAP जो है इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। और ये TDM MAP सिर्फ और सिर्फ PUBG new state के अंदर ही देखने को मिलेगा, जो कि भाई देखने में बहुत ही ज़्यादा ऑसम लग रहा है। और जब ये खेलने को आएगा तो कितना ज़्यादा ऑसम होगा वो तो भाई खेल के ही पता चलेगा। अब यहाँ पे बात करें तो आपको चार ही मैप अभी के लिए देखने को मिलेगा PUBG new state के अंदर। एक देखने को मिल जाएगा आपको ट्रॉय, दूसरा देखने को मिल जाएगा ERANGEL, तीसरा देखने को मिल जाएगा आपका यहाँ पे स्टेशन TDM MAP, और यहाँ पे चौथा आपको देखने को मिल जाएगा ट्रेनिंग ग्राउंड, जो कि बहुत ही ज़्यादा ऑसम बात है। और हाँ, यहाँ पे आप डुओ नहीं खेल सकते हो, PUBG new state के अंदर आप डुओ नहीं खेल सकते हो, या तो आप सोलो खेल सकते हो या तो आप स्क्वाड के अंदर खेल सकते हो, एफपीपी टीपीपी खेल सकते हो, लेकिन आप डुओ नहीं खेल सकते हो। अब मुझे नहीं पता कि यहाँ पे डुओ का यहाँ पे सिस्टम क्यों हटा दिया गया है, लेकिन हाँ यहाँ पे आप डुओ नहीं खेल सकते हो, सोलो खेल सकते हो, स्क्वाड में खेल सकते हो। और ये आपको पसंद आया या नहीं आया मुझे कमेंट में जरूर बताना। अब आप में से बहुत कोई ने ये भी पूछा था कि भाई ऑफिशियली कोई न्यूज़ निकल के आया है क्या कि हम दो जीबी रैम के अंदर भी खेल पाएंगे। तो हाँ, आज ही ये अनाउंस हो गया कि यदि आपके फ़ोन के अंदर दो जीबी रैम है तो बहुत ही आराम से आप PUBG new state को इंस्टॉल करके खेल पाओगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा और आप इंजॉय कर पाओगे। साथ ही साथ PUBG new state के अंदर ये भी कंफर्म हो गया कि आपको ड्रोन देखने को मिलेगा और ये भी कंफर्म हो चुका है कि आप एनिमी को भी रिवाइव दे सकते हो, और ये बहुत ही ज़्यादा ऑसम बात है। और साथ ही साथ PUBG new state का जो ग्राफिक्स होगा वो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होगा। ऐसा ग्राफिक्स आपको देखने को मिलेगा जो कि अभी तक कोई भी फ़ोन वाले जो यहाँ पे गेम होते हैं या कह सकते हो मोबाइल गेम पे आपको देखने को नहीं मिला, उस लेवल का ग्राफिक्स आपको देखने को मिलेगा PUBG new state के अंदर। और कहने का मतलब ये है कि गेम को आपके PUBG new state को इस तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है कि आपके बहुत ही लो एंड डिवाइस के अंदर भी आपको अच्छे से अच्छे ग्राफिक्स देने का यहाँ पे काम करेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे न्यूज़ निकल के आ रहा है कि आपको बहुत ही जल्दी EARLY ACCESS भी देखने को मिलेगा और कुछ कंट्री है जहाँ पर आपको EARLY ACCESS देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा औसम बात है।
आपको
अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि भाई ये EARLY ACCESS क्या बीटा वर्जन होगा, तो नहीं, मैं हर वीडियो में बता रहा हूँ ये जो EARLY ACCESS होगा आपका EARLY ACCESS ही होगा, मतलब वो गेम ही होगा। जैसे कि सॉफ्ट लॉन्च हुआ था हमारा BGMI battle ground wild India early access आया था और उसके बाद यहाँ पर अचानक से हमारा लॉन्च हो गया था, तो वैसे ही होने वाला है। पहले आपको कुछ लोगों को या कह सकते हो जो जो प्री रजिस्टर करके रखे होंगे प्ले स्टोर पे उनको EARLY ACCESS मिलेगा और उसके बाद यहाँ पे लॉन्च हो जाएगा हमारा PUBG new state. तो आपको क्या लगता है कि EARLY ACCESS आपको कब तक देखने को मिलेगा और कब तक हमारा गेम आ जाएगा? वैसे तो गेम आ जाएगा ग्यारह तारीख को, लेकिन हाँ यहाँ पर आपको बताना है ग्यारह नवंबर से पहले आपको क्या देखने को मिलेगा गेम की तरफ से, क्या EARLY ACCESS देखने को मिलेगा या कोई यहाँ पे ट्रेलर टीजर और भी देखने को मिलेगा, तो मुझे कमेंट में जरूर बताना, मैं जानना चाहता हूँ। और कमेंट में ये भी बताना कि भाई ये जो ट्रेलर आपने देखा था आज PUBG new state का वो आपको कैसा लगा। आप में से बहुत कोई ने पूछा था कि साइज़ क्या होगा, तो साइज़ दो जी बी के अंदर ही होगा। यदि ये गेम दो जी बी रैम वाले फ़ोन में सपोर्ट करेगा तो इसका मतलब है कि इसका जो साइज होने वाला है वो यहाँ पे पंद्रह सौ एम बी के अंदर होने वाला है और पंद्रह सौ एम बी के अंदर ही आप इसे Download कर पाओगे। और यहाँ पे Download करने के लिए आप प्ले स्टोर यूज कर सकते हो और साथ ही साथ यहाँ पे Download करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट यूज कर सकते हो। कोई भी थर्ड पार्टी अभी के लिए यहाँ पे एप्लीकेशन या वेबसाइट यूज मत करना, जो भी यहाँ पे ट्रस्टेड वेबसाइट है वहीं से Download करना, वरना यदि कोई भी मोड Download करोगे तो आपका आईडी बैन होगा। और यहाँ पे हैकर तो भाई इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा कम होने वाला है, भाई ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है।
क्योंकि ये।
और आप में से बहुत कोई ने बोला था कि भाई वीडियो कॉल का क्या हुआ, क्या हमें यहाँ पे वॉइस कॉल के साथ साथ वीडियो कॉल भी देखने को मिलेगा PUBG new state के अंदर या नहीं देखने को मिलेगा। तो देखो बंधु, इसको लेके कोई भी यहाँ पे ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आया कि वीडियो कॉल का फीचर आने वाला है या नहीं आने वाला है, या वो जो वीडियो कॉल का फीचर था वो फेक था या रियल था, जो भी था उसके बारे में कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ निकल के नहीं आया। इसका मतलब ये है कि अभी के लिए यहाँ पे ये मान के आप चल सकते हो कि वीडियो कॉल का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा PUBG new state के अंदर। और खुश हो जाओ भाई, यहाँ पे बीस दिन आपको और वेट करना है, उसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा आपका PUBG new state. I hope ये वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा PUBG new state के बारे में सारे ही डिटेल, ERANGEL के बारे में पता चल गया होगा और ERANGEL के बारे में और भी डिटेल जानना है लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरे सेकंड वीडियो का, तो उसे देख के आप पता कर सकते हो कि ERANGEL के अंदर क्या क्या कमाल का चीज होने वाला है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेंबर के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मैं मिलता हूँ आप सबको फिर से एक ऐसे इंटरेस्टिंग कमाल के वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all, और हाँ, keep watching Jackal and the help tube.